एक शरीर के डॉक्टर को आत्मा के डॉक्टर बनाने के लिए मारगदरशक मेरे गुर्वर त्रिवार वंदन यह सवाल मैं मेरे और से नहीं पूछ रहा हूँ, मेरे पोती के वर्ज से पूछ रहा हूँ गुर्देव उसका एक सवाल है कि what is a jain way of celebrating the birthday अपना बर्दे कैसे jain धंग से हम celebrate करें यह वो जानना चाहती है जैन धर्व के अनुशार हम अपने जनम दिन को कैसे मनाएं तो जनम दिन मनाने के लिए बहुत सीधा सा तरीका है बर्दे न मनाएं जनम दिन मनाएं बर्दे तो वर्दे हैं आप लोग बर्दे में मुम्मतियां बुझाते हैं केक काटते हैं यह सब हमारी संस्कृति के बिरुद्ध है उसकी जिगा होना यह चाहिए कि हम दीप जलाएं क्या करें जनम दिन मनाने के लिए मैं एक तरीका आप सब को बताता हूँ यदि भी पहले भी ये चर्चा आई है फिर भी काफी लंबा समय हो गया फिर से ताजा होना चाहिए जनम दिन मनाने के समय आप किशी को भी सबसे पहले सुबह सुबह भगवान के मंदिर ले जाए अगर बच्चा आठ साल से उपर का है तो उसे अभिशेक कराए आठ साल से कम का है तो उसे अभिशेक दिखाए अब शेक कराने के उपरान तुसे घर लेकर के आए घर लेकर के आने के बाद एक निश्चित समय पर एक पाटे पर अलपनाएं मांगली आकृतियां बना कर उस बच्चे को बिठाए उसके माथे पर तिलक करे और घर के जितने बड़े जन है पूजा का जो सेसाक्षत है उसके सीश पे डाल करके उसके दिरगायूस कोने का आशिरबाद दे किरन जीवो भाव कुल दीप को भाव यससवी भाव धरमस्वी भाव ये आशिरबाद आप अपने बच्चों को दे आशिरबाद में पूजान की जो द्रबशामा के लिए आपकी बच्ची है उसको बोलते सेसाक्षत तो आप घर लाओ पहले पुराने जमाने में ऐसा होता था सास्तों में ऐसा बिधाने मंदी से पूजा करने के बाद जब घर लोटते थे सोला सा अच्छत बच्चा था वो बच्चों के उपर लालते थे सेसाक्षत रहता आज परीपाटी बदल गई सेसाक्षत डाल करके उसके लिए मंगल कामदा करिये मंगल आशिरबाद दीजे उसके उपरान उस बच्चे से उस दिन कोई जीव दया का कार कराई है अगर आपके घर में कोई जीव दया का संस्थान है गोशाला जैसी तो वहाँ जाकर के उससे उनकी शेवा कराई है नहीं है तो दान कराई है अभाई दान देजिए अभाई दान से आप नित्तु टलती है साते साप पुन्न का बंद होता है और इसके बाद एक समय पर अगर आप सामुही कुलूप से लोगों के साथ जनम दिन मनाना भी चाहते हैं तो दिन में करें रात में ने और दीप जलाएं साम के समय करें कैंडल बुजाने के जगा उतने सारे दीप जलाएं और केक काटने के जगा उसके हाथो उतने लड़ू बटवाएं तो आपका जनम दिन मनाना साथ था करें चाहूंगा आप लोगों ने तालियां तो बजाई इस सभा में बैठे सब लोग संकल पलो कि हमारे घर में किसी का जनम दिन होगा तो हम इसी रीती से मनाएंगे कितने लोग हाथ उटाते देखे बोलो कुछ हाथ नहीं दिख रहे मुझे महिला बार के में हाथ तम उठा देखे महिलाओं में देखे पूरे हाथ उठा देखे को इसमें दिक्त है तुम्हारी अलग पहिचान बनेगी हाल पाल तुम उम्मती पिछा के हैपी बार डे तू यो यह क्या है अले भारत के सांस्किति गार रखो जगा ऐसा करो जिससे तुम्हारी अपनी पहिचान बने तुमने पश्चिम वालों की नकल क्यो शीख ली यह नकल छूटने चाहिए तो मैं फिर से जोराता हूँ कितने लोग हैं दोलों हाथ पूरे आस्मान की तरब लिखने चाहिए हम अपने घर में किसी का जनम दिन मनाएंगे महिलाओं में क्या हो गया हाँ महिलाओं तो ब्लकुल अभी संतोस नहीं है पूरे हाथ उठने चाहिए हम घर में अपने घर में किसी का जनम दिन में जाओ मना नहीं करें अपने घर में किसी का जनम दिन मनाएंगे तो शी नाया आप तरी कैसे मनाएं उठावाद देखे अभी भी दस परसेंट महिलाएं नहीं है उठा अच्छे से, कुछ तो बुड़ी-बुड़ी माता है नहीं उठा रही है और स्टेज वाले, बिनोर जी, धनिकुमार जी, भाई जी उठाओ